बिकानेर की शेर्मी ने अफिन चाटते हुए बनाई इंस्ट्राग्राम रील पुलिस ने लिया बड़ा एक्षन नमस्कार में हुरिया विप्लिवान आप देख रहे हैं मर्थ्य प्रदेश का टोग MP7 देखिए पूरी खबर राजस्तान के बिकानेर में अफिन के साथ रील बनाकर नशिले पधार्ट का प्रचार करने वाली दो यूतियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया हैं पुलिस ने इन लड़कियों के पास से अफिन भीवरा मत की हैं इन्स्ताग्राम पर इन लड़कियों का वीडियो भी वाइरल हो रहा था जिस पर दिकानेर जिला पुलिस अधिक्षक तेजस्विनी गोतम ने तन्यार लेते हुए अफिन का प्रचार करने के लिए दोनों यूतियों को गिरफ्तार करने का आदेश दिया इसके साथ ही इन यूतियों पर NDPS Act के तहट मामला भी दर्च किया गया है वाइरल वीडियों में तीनों लड़कियां दिखाई दे रही है जिसमें से दो बहने हैं एक लड़की की उम्र 21 साल तो दूसरी लड़की की उम्र 18 साल है वही वीडियों में दिखाई दे रही तीसरी नावालिक लड़की इन यूतियों की रिष्टेदार है वीडियों में तीनों लड़कियां अफिम का इस्तेमाल करती दिख रही है इन यूतियों का वीडियो इंस्ताग्राम पर तेजी से वाइरल हो गया वाइरल वीडियो पर बिखानेर स्पी तेजर स्विनी गोतम ने संज्या लेते हुए कारिवाई के नियर्देश दिये जिसके बाद बिखानेर की बल्लब गार्डन निवासी इन यूतियों को पुलिस ने गिरपतार कर लिया और इनके पास ने 200 ग्राम अफिंग भी बरामत किया दोनो यूतियों की पहजान मोनिका राज पुरोहित उम्र 21 वर्ष और करिश्मा राज पुरोहित उम्र 18 वर्ष के रूप में हुई दोनो यूतियां बहने हैं दोनो बहनों ने इंस्ताग्राम पर बिकानेर गर्ण और बिकानेर की शेर्णिया नाम से अकाउंट बनाया हुआ है और काफी पोपुलर भी है दोनो बहनों पर F.I.R. दर्ज कर सब इस्पेक्टर जीत राम को मामले की जाच सोबी गई है इन पर अफिन का प्रचार करने के लिए दिन बना कर सोचल मीडिया पर डालने का आरोप है वही वीडियो इंस्टाग्राम पर वाइरल होने के बाद उसे डिलीट कर दिया गया इंस्टाग्राम पर इन लड़कियों के लाखों फोलोवर से खबरों की अधिक जानकारी के लिए देखते रहे हमारे साथ MP7 News